चंता ने मन बना लिया है कि दलालों दमादों का जलवाय जलाल वापिस नहीं लाएंगे क्या कॉंग्रिस नहीं चाहती भारत ड्रग्स मुक्त हो और ड्रग्स मुक्त होगा कैसे जब डीलिंग में कॉंग्रिस के निता लगे होंगे ड्रग्स के चुनाव जीतने के लिए वो किसी भी तरह के व्यक्ति के साथ हाथ मिला सकते हैं चाहे वो ड्रग्स के दलाल हो डीलर हो या फिर बड़े-बड़े माफिया के लोग हो यही पुपिंदर हुड़ा जीते जिन्होंने आपकी जमीन हड़पी थी दो रुपे में जिन्होंने बड़े-बड़े सेटों को आपकी जमीन दी क्रोड़ों रुपे में लेकिन आपको दिये दो रुपे यह कॉंग्रेस तो रस मलाई खाने आती मलाई खाने आती है और अपनी कमाई करने आती है जन्ता की भलाई करने कॉंग्रेस कभी नहीं आती है जनता का रिस्पॉंस बहुत शांदार है, जनता ने मन बना लिया है कि दलालों दमादों का जलवाय जलाल वापिस नहीं लाएंगे, दलितों पर अत्याचार की जो प्रयोग शाला कॉंग्रेस हर्याना को बनाना चाहती है, ऐसी कॉंग्रेस को नहीं लाएंगे, और जमीने मेरा एक सवाल राहूल गांदी जी और खडगे जी और विशेश तरपर भुपेंदर हुड़ा जी से, ये जो आप लेटर देखेंगे, तो तुशार गोईल है चेर्मेन आर्टियाई डिपार्टमेंट दिल्ली यूद कॉंग्रेस के, इनका हुड़ा परिवार से क्या जलाल कम पड़ गया, तो अब ड्रग्स की भी डिलिंग शुरू करती है, दलितों पर अत्याचार हो, किसानों की जुमीने लूटने की बात हो, वहां से आगे बढ़ते बढ़ते, आज पांच हजार क्रोड के ड्रग्स के रैकेट में तुशार गोईल का नाम आता है, तो मे कॉंग्रिस के पता दिकारी है, हुड़ा परिवार के साथ इनके संबंद क्या है, वोपेंदर हुड़ा जी, दपेंदर हुड़ा जी बताएं इनकी कितनी गनिष्टा है, और कॉंग्रिस पार्टी बताएं कि इस ड्रग्स का पैसा कितना हर्याना के चुनाब में लगा है, क कॉंग्रिस चिंता में आ जाती हैं अगर हसम के मुक्य में तरी ड्रग्स के उपर बल्डूजर चलाएं तो इनको चिंता हो जाती है क्या कॉंग्रिस नहीं चाहती भारत ड्रग्स मुक्त हो और ड्रग्स मुक्त होगा कैसे जब डीलिंग में कॉंग्रिस के नेता लगे होंगे ड्रग्स के तो इस पाश पाश देखता है कि चुनाव जीतने के लिए वो किसी भी तरह के व्यक्ति के साथ हाथ मिला सकते हैं चाहे वो ड्रग्स के दिलाल हो डीलर हो या फिर बड़े-बड़े माफिया के लोग हो राहुल गांदी जी और खडगी जी एक इस बात का जवाब होते हैं और दूसरा जो करनाड़क में बारा सो किसानों ने आतम हत्या की क्या बारा किसानों के घरों में भी राहुल गांदी और खडगे जी गए और क्या मुआवजानों को दिला तो मेरा सीधा सवाल ये है कि ऐसी कौन सी घुट्टी उनके पास है लोग सभा चुनाव खतम हुए सब खतम हुआ था हर्याना के चुनाव आए फिर शुरू हुआ मेरा इतना ही कहना है किसानों के हित में है अगर किसी ने काम किया तो निरेंदर मोधी जी ने यही भुपिंदर हुड़ा जी थे मैं किसानों को याद करवाना चाहता हूं यही भुपिंदर हुड़ा जी थे जिन्होंने आपकी जमीन हड़पी थी दो रुपे में जिन्हों मिन्याचन के मेटी इर्पोर्ट को लागू करने के लिए उड़ा जी ने उन आठ सालों में क्यों नहीं लागू करवाई अब क्या कौन सा तीर उनके पास आ गया है भाई सवाल यह खड़ा होता है कि कॉंग्रेस की जब सरकारें थी तब इन्होंने कुछ ने किया मोधी सरकार ने तीन गुना ज्यादा खर्चा किया है मैस्पी खरीद करने पर और अब 24 की जो भी फसलों को हम खरीद देंगे 31 रुपे क्यूंटल धान करीद देंगे 10,000 और किसान को करने काम हमजो कर रहें कंगरती नलकितार तनकाशामक्त हर्याणा भारती जनता पाटी लगातार काम' कर रही है और हर्याणा में कॉंग्रेस के लोग उनके साथ हाथ मिला रहे हैं कॉंगरेस के बड़े-बडे नेता जो ड्रॉक्त लिए है ये तुशार गोईल कॉंग्रेस के ही आटी आई कमेटी का चेर्मेन डिबार्टमेंट का दपेंदर हुटा जी के इनके साथ क्या संबंद है हर्याना के लोगों को बताएं फिर जाके कहें कि हर्याना को नशा मुक्त करेंगे अगर ऐसे डीलर जो ड्रक्स बेचते हों उनके साथ इनके संबंध हैं तो आप सुमझन लिए हर्याना में चया कहा है आता है आज हर्यानावासियों को पता चलेcycl है , कॉंग्रेस हिमार्चे में वाइदा इसलिए पूरे नहीं कर पाई की कॉंग्रेस ने कभी वाइदे पूरे करने की इच्छे नहीं जिताई कॉंग्रेस तो रस मलाई खाने आती है और अपनी कमाई करने आती है जंता की भलाई करने कॉंग्रेस कभी नहीं आती है हर्याणा में भारती अंता पाटी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी और अगले पांच साल में जैसे हमने चवह मुखी की विकास पहले करवाया आगे कराएंगे हुटा जी की तरह एक जिले तक सरकार को सीमित करके नहीं रखेंगे